पिहार की राजधानी पटना में बने मरीन ड्राइफ की बाद लखिसराज जिले में भी क्यूल नदी के किनारे मरीन ड्राइफ बनाई जाने की मांग उठने लगी है दरसल शेहर में एक मात्र मुख्य सरक रहने की वज़े से जाम की समस्या लोगों को प्रति दिन दो चार होना पड़ता है अब शेहर में जाम की समस्या से निपटने के लिए नदी के किनारे मरीन ड्राइफ निर्मान के लिए लोगों की मांग उठने लगी है मरीन ड्राइव के निर्मान हो जाने से शेहर के विवसाई भी खुश हाल हो जाएंगे इसके साथ ही शेहर में लगने वाली जाम से लोगों को छुटकारा भी मिल पाएगा आपको बता दे कि पिछले दिनों जिला प्रसाशन के द्वारा रस्तावित वनवे ट्रैफिक सिस्टम कार ट्रायल किया गया था जिससे तीन चार दिनों तक लोगों को जाम से काफी राहत मिली थी लेकिन इस तौरान एक तरफ से लंबी दूरी ववाहनों के द्वारा अधिक भारा वसूले जाने की वज़े से शेहर के विवसाईयों और अन्य लोगों के द्वारा उक्त वनवे ट्रैफिक सिस्टम का जिला प्रसाशन के साथ बैठक में विरोध किया गया जिसके बाद जिला प्रसाशन के द्वारा अपना प्रस्ताव वापस ले लिया गया वहीं अब शेहर में जाम की समस्या से निपटने के लिए नदी के किनारे मरीन ड्राइव निर्मान के लिए लोगों की मांग उठने लगी है मरीन ड्राइव के निर्मान हो जाने से शेहर के विवसाई भी खुशाल हो जाएंगे इसके साथ शेहर में लगने वाली चाम से लोगों को छुटकारा भी मिल पाएगा मरीन ड्राइव निर्मान से रोजगार का भी करीब लोगों को अफसर मिलेगा मरीन ड्राइव निर्मान के लिए कई वर्ष से बुद्धी जीवेव दोरा मांग उठाई जा रही थी लेकिन जनप्रतिनिधियों के उदाशिंता की कारण इस ओर पहल नहीं हो पा रही लोगों का मानना है कि कवया मोर से लेकर नगर परिशत स्थित छगनलाल घाट पर मरीन ड्राइव के निर्मान होने से लोगों को जाम की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा मरीन ड्राइव होकर पैदल या बाइक से लोगों का आगमन हो सकते हैं मरीन ड्राइफ के निर्मान हो जाने से शहर की सुन्दर्ता की साथ साथ लोगों की आगमन में भी हो रही परिशानया भी कम हो जाएंगी वहीं शहर के लोगों का कहना है कि मरीन ड्राइफ के निर्मान हो जाने से लोगों को आगमन की सुविधा भी हो जाएगी इस पर स्थानी सांसत और विधायक द्वारा पहल किये जाना चाहिए ताकि लखे सराय जिले में भी क्यूल नदी के किनारे मरीन ड्राइव बनाया जा सके मरीन ड्राइव के निर्मान होने से लोगों को जाम की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा साथ ही शहर के विवसाई भी खुशहाल हो जाएगा इतना ही नहीं मरीन ड्राइव निर्मान से रोजगार का भी गरीब लोगों को अफसर मिल पाएगा ऐसे में अब देखना है कि यहां की जो लोग हैं उनका मांग को स्थानिय सांसत और विधाय कितना तबज्जू देते हैं क्योंकि अब लगतार क्यों नदी के किनारे मरीन ड्राइव बनाए जाने की मांग उठने लगी है तो इस खबर में इतना ही बने रहे लाइव सिटीज के साथ धन्यवाद